सभी पेरेंट्स एंड डियर स्टूडेंट्स को मेरी गुड मॉर्निंग। मैं मैथ लेक्चरर देवी सिंह आज CONTINUITY AND DIFFERENTIABILITY का सेकंड पार्ट लेकर के आया हूँ। आज हम इस चैप्टर का सेकंड पार्ट करेंगे। इस पार्ट्स को देखने से पहले आपको इस चैप्टर का फर्स्ट पार्ट देखना पड़ेगा, जिससे आपके अच्छे से सभी क्वेश्चंस समझ में आ जाए, क्योंकि इस पार्ट में फर्स्ट पार्ट के जो कुछ रिमेनिंग क्वेश्चंस हैं उनको ही कराया गया है। तो सभी स्टूडेंट्स वीडियो को पूरा देखें और ध्यान से देखें, चाहे वो प्लस टू के दृष्टिकोण से एग्ज़ाम देने की तैयारी कर रहे हों या फिर कोई भी स्टूडेंट्स या कोई साथी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स की अपनी तैयारी में लगा हुआ हो। देखिए, अब हम अपने काम की तरफ चलते हैं। तो ये आपका पार्ट फर्स्ट का सेकंड जो पार्ट है उसी को आगे बढ़ाया बढ़ाया गया है। Form first, if f and g be continuous at a, यदि दो फंक्शन आपके एफ और जी कंटिन्यूस होते हैं किसी भी लिमिट पर, तो उन दोनों फंक्शनों का सम भी कंटिन्यूस होता है, दोनों का डिफरेंस भी कंटिन्यूस होता है। यदि कंटिन्यूस फंक्शन को किसी रियल नंबर से मल्टीप्लाई कर दिया जाता है तब भी वो कंटिन्यूस ही होता है। उसके बाद यदि हम दोनों कंटिन्यूस फंक्शन की मल्टीप्लाई कर दें तब भी आपका जो फंक्शंस होते हैं दोनों फंक्शनों की मल्टीप्लाई वो भी कंटिन्यूस होती है। यदि दो कंटिन्यूस फंक्शंस को डिवाइड कर दिया जाए तब भी वो कंटिन्यूस फंक्शन ही होते हैं। पहले पार्ट में भी मैं आपको अच्छे से बता चुका हूँ। अब आप देखिए क्वेश्चन नंबर 24 मैं पहले ही आपसे कह चुका हूँ कि इस पार्ट को देखने से पहले सभी को इस चैप्टर का CONTINUITY AND DIFFERENTIABILITY का फर्स्ट पार्ट देखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, जिससे आपके सारा सिस्टम ये समझ में आ जाए। अब देखिए एग्जाम्पल 24 या क्वेश्चन 24 अपना देखिए। For what value of k is the following functions continuous at x equal to 2। For what value of k, k के किस मान के लिए ये जो दिया हुआ फंक्शन कंटिन्यूस है, कंटिन्यूस ही आपको दिया हुआ है, के की वैल्यू आपको निकालनी है। पहले वीडियो में हम करा चुके हैं, हर तरीके से आपको समझा दिया है, फिर हम आपको रिपीट कर देना चाहते हैं। देखिए क्या है, ये आपका एफ एक्स दिया हुआ है, here f x equal to ये है। अब आप क्या करोगे, यहाँ इसमें आप लिमिट लगाओगे, ऊपर वाले फ़ंक्शन में। तो आपकी limit at x equal to two आपकी लिमिट दी हुई है। तो यहाँ देखिए टू पर टू पर आप लिमिट लगाओगे तो limit x tends to two f x equal to limit x tends to two f x f x की वैल्यू आपकी ये दी हुई है। ये आपकी एफ़ एक्स की वैल्यू है। एफ़ एक्स की जगह एफ़ एक्स रख दिया। स्टूडेंट्स, मैंने आपको पहले भी बताया था कि यदि हम इस फ़ंक्शन में सीधा लिमिट रखेंगे तो ये ज़ीरो अपॉन ज़ीरो फॉर्म आएगी। तो ज़ीरो अपॉन ज़ीरो फॉर्म से बचने के लिए हम क्या करेंगे, रैशनलाइजेशन बाय दी न्यूमरेटर इसका हम कर देंगे। तो जो ऊपर आपका फ़ंक्शन दिया हुआ है उसका रैशनलाइजेशन किया, under root five x plus two. अब यहाँ यदि माइनस होता है तो रैशनलाइजेशन करते समय आपका प्लस आ जाता है, और यदि यहाँ प्लस होता तो दोनों जगह माइनस आ जाता है। तो सेम नंबर से ऊपर भी मल्टीप्लाई कर दी जाएगी और नीचे भी मल्टीप्लाई कर दी जाएगी, बस आपका साइन चेंज होता है। हमको यदि ज़रूरत है तो रैशनलाइजेशन बाय द न्यूमरेटर भी कर सकते हैं, और यदि हमको ज़रूरत होती तो रैशनलाइजेशन बाय द डिनोमिनेटर हो जाता, यदि आपका अंडर रूट डिनोमिनेटर में दिया हुआ होता। अब आपको क्या करना है, देखिए a minus b into a plus b, इसका फॉर्मूला अब आप लगाओगे तो ये हो जाएगा a square minus b square. Square से जब आप स्क्वायर करोगे इसका तो अंडर रूट कैंसिल हो जाएगा स्क्वायर से, तो five x plus two minus square से अंडर रूट कैंसिल हो जाएगा, फोर एक्स प्लस फोर है, आगे माइनस लगा हुआ है तो दोनों ही ये आगे सॉल्व हो जाएँगे। तो देखिए फिर यहाँ डिनोमिनेटर में एक्स माइनस टू की मल्टीप्लाई इसके साथ आपकी हो ही जाएगी। तो जब आप मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये आपका आ जाएगा। देखिए क्या करते हैं, five x plus two minus four x plus four. तो अब हम क्या करेंगे, इसे सॉल्व करेंगे। सॉल्व कैसे करेंगे, देखिए five x plus two minus four x, bracket का आगे माइनस है तो अंदर के साइन आपके चेंज हो जाएँगे। तो ये यहाँ five x minus four x x, अब ये क्या हुआ, माइनस का फोर प्लस का टू, तो माइनस का टू आ जाएगा। तो एक्स माइनस टू आपका इस तरीके से ये यहाँ आ गया। डिनोमिनेटर आपका सेम रहेगा। इससे आगे हम बढ़ते हैं क्वेश्चन में, तो आपका क्या आता है, तो हम यहाँ करेंगे x minus two into same है ये। अब आप लिमिट लगाओगे, लिमिट कैसे लगाओगे, पहले आप एक्स माइनस टू से एक्स माइनस टू को वन बार कैंसिल हो जाएगा और डिनोमिनेटर आपका ये है। अब आप limit x tends to two, जहाँ भी आपको x दिखाई देता है वहाँ हम टू रख देंगे। जब हम x की जगह x की वैल्यू रखेंगे तो आगे से ये फंक्शन आपका हट जाता है, इसको रिमूव कर दिया जाता है। तो ये आपका आ जाएगा f two equal to k आपको दिया हुआ है। यहाँ से इससे ऊपर देखिए, जब हम यहाँ टू रखेंगे तो फाइव टू ज़ा ten, ten plus two under root twelve हो जाएगा। फिर यहाँ टू फोर जा एट, एट प्लस फोर फिर ट्वेल्व हो जाएगा, तो one over two under root twelve. तो अब यहाँ फोर अंडर रूट थ्री कैसे आया, देखिए टू अंडर रूट ट्वेल्व आपका था, इसके फैक्टराइज कर लेते हैं हम, तो ये आ जाएगा four multiply by three, four का अंडर रूट टू बाहर आ जाएगा, two multiply by two under root three, तो फोर अंडर रूट थ्री, ये इस तरीके से आपका आएगा। एफ टू आपका के दिया हुआ है, तो आपको करना क्या है, ये आपकी इक्वेशन फर्स्ट हो जाएगी, ये आपकी इक्वेशन सेकंड हो जाएगी। जो गिवन फंक्शन है ये कंटिन्यूस दिया हुआ है, तो from equation first and second limit x tends to two f x equal to f two आपका आ जाएगा, क्योंकि ये हमको ऑलरेडी कंटिन्यूस दिया हुआ है। तो k equal to one over four under root three ये आपका आंसर रहेगा। तो स्टूडेंट्स यहाँ से एक बात निकल करके हमारी आती है, यदि कोई भी फंक्शन कंटिन्यूस दिया हुआ हो वहाँ हम लिमिट्स को इक्वल कर देते हैं वैल्यू निकाल करके, तो वहाँ से के की वैल्यू आ जाती है। सेम ऐसा ही क्वेश्चन आपका 25 है, फोर पार्ट्स में दिए हुए हैं। Four what value of k are the following functions continuous at x equal to zero. X equal to zero पर ये कंटिन्यूस दिया हुआ है, तो यहाँ से आपको के की वैल्यू निकालनी है। तो हम इसको लेकर के चलेंगे, जब हम इसे लेकर के चलेंगे तो क्या होगा, सीधा हम लिमिट लगाएंगे। इसमें सिक्स पार्ट्स आपके दिए हुए हैं, बड़ा क्वेश्चन है। तो देखिए here f x equal to ये फंक्शन दिया हुआ है, लिमिट हम लगाएंगे ऊपर वाले फंक्शन में तो ये आ जाएगा। अब आप क्या करोगे, एक्स को साइन एक्स के अपॉन में भी एक्स कर दिया जाएगा और x cos x upon x करोगे तो यह एक्स से एक्स कैंसिल हो जाएगा, एक्स से एक्स कैंसिल, तो ये आपका कॉस एक्स ये आपका आ जाएगा। इसके बाद देखिए जब हम लिमिट लगाएंगे तो साइन एक्स ओवर एक्स में अलग लिमिट लगा दी जाएगी और प्लस लगा करके कॉस एक्स में अलग लिमिट लगा दी जाएगी। ये आपका फॉर्मूला होता है, पहले वीडियो में भी मैंने बताया था, ये वन के इक्वल होता है जब कॉस जीरो, कॉस जीरो भी वन होता है, तो वन और वन आपका क्या हो जाएगा टू, एक क्वेश्चन आपकी फर्स्ट हो जाएगी। आल्सो एफ जीरो के के इक्वल दिया हुआ गिवन है, ये सेकंड हो जाएगा। अब क्या होगा, from equation first and second since f x is given to be continuous at x equal zero, इस वजह से हम इस के को किसके इक्वल कर देंगे टू के, क्योंकि ये हमें कंटिन्यूस दिया हुआ है और यही आपका आंसर हो जाएगा। इससे आगे देखिए आपका जो सेकंड पार्ट है ये आपका दिया हुआ है f x equal to sine five x by three x, x not equal to zero, k F x equal zero. तो यहाँ आप लिमिट लगाओगे, लिमिट लगाओगे at x equal to zero पर। जब आप limit at x equal to zero पर लगाओगे तो ये आपका limit x tends to zero f x, तो limit x tends to zero sine five x over five x. तो आपको पता है sine x over x one होता है ना, तो यह फाइव एक्स है तो एंगल को सेम कर लेंगे। तो क्या किया, फाइव से हमने इसे डिवाइड कर दिया, फाइव से मल्टीप्लाई कर दिया, थ्री आपका अपना है ही। तो क्या होगा, फाइव बाई थ्री कॉन्स्टेंट है, कॉन्स्टेंट में लिमिट नहीं लगाई जाती, फाइव बाई थ्री को बाहर लिख लिया जाएगा। अब यहाँ एंगल आपका फाइव एक्स है, अब लिमिट आपकी एक्स टेंड्स टू जीरो नहीं लगेगी, लिमिट आपकी अकॉर्डिंग टू द एंगल लगती है। तो five x tends to zero, तो ये आपका वन हो जाएगा। वन की मल्टीप्लाई फाइव बाई थ्री से करोगे तो फाइव बाई थ्री ही आपका आ जाएगा। ये आपकी इक्वेशन फर्स्ट हो चुकी है। बट एफ जीरो किसके इक्वल दिया हुआ है, ये के के इक्वल दिया हुआ है, ये सेकंड हो जाएगा। तो के equal to five by three आपका आंसर आ जाएगा। यही आपका आंसर है। इससे आगे देखिए थर्ड पार्ट में, इसमें भी के की ही वैल्यू निकालनी है। तो limit x tends to zero f x, तो one minus cos four x का फॉर्मूला होता है two sine square two x, और फिर ये जो एट स्क्वायर है इसको हम two into four x square लिख सकते हैं। टू से टू यहाँ कैंसिल हो जाएगा। अब आप क्या करोगे, ऊपर भी स्क्वायर है नीचे भी स्क्वायर है, क्या होगा साइन टू एक्स ऊपर यहाँ फोर एक्स स्क्वायर किसका होल स्क्वायर है, टू एक्स का, तो यहाँ हमने इकट्ठा होल स्क्वायर कर दिया। अब ये अंदर हो जाएगा वन, तो वन का स्क्वायर वन ही आ जाएगा। इससे आगे हम जब जब चलते हैं एफ जीरो के के इक्वल है तो के इक्वल टू वन आपका आंसर यहाँ आ जाएगा। इसी तरीके से फोर्थ पार्ट है आपका, here f x equal to one minus cos k x over x sine x one by two comma x equal to zero. तो यहाँ आप लिमिट लगाओगे, जब लिमिट लगाओगे उसे वन बाई टू के इक्वल कर देंगे, तो ये आपका आएगा limit x tends to zero f x limit x tends to zero one minus cos k x over x sine x. अब फिर वही बात है, वो पहले वाला फॉर्मूला ही लगा one minus cos two x वाला two sine square x by two, तो इसका मतलब हो जाएगा two sine square k x by two, क्योंकि एंगल के एक्स है तो के एक्स बाई टू ही आएगा, एक्स साइन एक्स ये आपका आ चुका है। Limit x tends to zero, ध्यान से देखिए स्टूडेंट्स क्या होगा, sine k x by two, और यहाँ भी हम क्या करते हैं के एक्स बाई टू। अब देखो एक्स तो यहाँ दिया हुआ है, हमको तो के एक्स बाई टू हमको बनाना है, तो सीधी सी बात है आपको ध्यान रखना है कि एक्स तो यहाँ दिया हुआ ही है, तो के बाई टू और हमको चाहिए, तो के बाई टू से ऊपर भी मल्टीप्लाई कर देंगे नीचे भी कर देंगे। देखिए जब के बाई टू से आप मल्टीप्लाई करोगे, अब ऊपर स्क्वायर दिया हुआ है, इसका मतलब क्या हुआ, के स्क्वायर बाई टू से हमने मल्टीप्लाई किया और के स्क्वायर बाई टू से हमने इसे डिवाइड कर दिया है, और जो आपका ये है X over sine x, ये आपका दिया हुआ ही है। फिर इसका देखिए मैं आपको फिर बता देता हूँ एक बार कि भाई इसका हमको एंगल सेम करना है। क्या सेम करना है? एंगल सेम करना है। तो एंगल सेम करने के लिए आप क्या करोगे, देखो इसने ये जो लिखा है ये कैसे आया, इसको आपको देखना है, ध्यान से देखिए। Two sine k x by two, इसका स्क्वायर आपका है ही, स्क्वायर तो आपका इसका है ही, तो ये आया। इसके बाद में देखिए क्या एंगल क्या बना आपका यहाँ से जब हम इसका स्क्वायर करेंगे। अब यहाँ देखिए हम डिनोमिनेटर जो आपका दिया हुआ है वो एक्स साइन एक्स आपका दिया हुआ है, परंतु हमको एंगल क्या बनाना है, एंगल बनाना है हमें के एक्स बाई टू। क्या बनाना है? के एक्स बाई टू। जब हमको angle k x by two बनाना है तो क्या होगा, जब हम के एक्स बाई टू बनाएंगे तो एक्स तो यहाँ एक एक्स तो यहाँ है ही, तो के स्क्वायर के स्क्वायर और बाई टू स्क्वायर है ना ऊपर, तो स्क्वायर में ही देखा जाएगा, तो के स्क्वायर बाई फोर। अब यहाँ क्या एक एक्स तो था ही, एक एक्स और हम ले लेंगे, तो क्या करेंगे, इससे तो हमने डिवाइड किया और k square by four x से हमने इसे मल्टीप्लाई कर दिया, तब आपका एंगल ये सेम बनेगा। तो इसका मतलब क्या हुआ भाई, ये जो हमने यहाँ फोर किया ये टू से टू बार कैंसिल हो जाएगा, यहाँ से ये एक एक्स एक्स बार कैंसिल हो जाएगी। फिर देखिए तो ये आया, तो एंगल सेम किया तो के स्क्वायर बाई टू से इसे डिवाइड किया, के स्क्वायर बाई टू से इसे मल्टीप्लाई किया, एक एक्स यहाँ है ही तो एक एक्स की ज़रूरत और है क्योंकि ऊपर स्क्वायर दिया हुआ था, तो एक एक्स यहाँ और आ जाएगा। तो ये क्या होगा, ये तो आपका वन के इक्वल आ जाएगा जब अंदर लेकर के जाओगे। तो यहाँ क्या होगा, एक्स ओवर साइन एक्स ये वन हो जाएगा, k square by two constant बाहर लिख लिया, ये वन हो जाएगा, ये भी वन हो जाएगा। तो यहाँ से आपका के स्क्वायर बाई टू आया, क्या आया, k square by two. But f zero equal to one by two है, तो k square by two, k square by two equal to आपका वन बाई टू आपका आ जाएगा। तो इम्प्लाइज करोगे तो k square equal to one आ जाएगा, तो k equal to plus minus one आपका आंसर आ जाएगा। इससे आगे देखिए जो फिफ्थ पार्ट है आपका, here f x equal to sine square k x over x square, x not equal to zero one at x equal to zero. तो यहाँ आपको एंगल ही सेम करना है, यही बात आपको ध्यान रखनी है। तो limit x tends to zero f x, f x की वैल्यू आपकी ये है, इसे हम लिख लेंगे। तो आपको एंगल बनाना है, परफेक्ट स्क्वायर दिया हुआ है, ऊपर भी स्क्वायर है नीचे भी, तो इकट्ठा स्क्वायर लिख लिया है। तो हमारे पास एक्स तो है ही अंदर, तो के से हम मल्टीप्लाई करेंगे। के से जब हमने अंदर मल्टीप्लाई किया ऊपर स्क्वायर है तो के स्क्वायर से हमने इसे मल्टीप्लाई किया नीचे, तो के स्क्वायर से ऊपर मल्टीप्लाई कर दिया जाएगा। अब क्या होगा, के एक्स एंगल है, अब लिमिट आपकी के एक्स टेंड्स टू जीरो लगेगी और आपका यहाँ के स्क्वायर है ही, तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये वन हो जाएगा। तो वन का स्क्वायर इंटू के स्क्वायर, तो के स्क्वायर आई आ जाएगा, तो इक्वेशन फर्स्ट हो जाएगी। आल्सो एफ जीरो किसके इक्वल दिया हुआ है, वन के दिया हुआ है, तो के स्क्वायर इक्वल टू वन हो जाएगा, तो के इक्वल टू प्लस माइनस आपका वन आपका आ जाएगा। इससे आगे आप देखिए अगला जो पार्ट है आपका वो सिक्स्थ पार्ट आपका जो है थोड़ा बड़ा क्वेश्चन है, है सिंपल। देखिए here f x equal to cos square x minus sine square x minus one over under root x square plus one minus one if x not equal to zero और k at x equal to zero. तो यहाँ पर हम लिमिट लगाएंगे। लिमिट लगाने के लिए limit x tends to zero f x, तो limit x tends to zero cos square x minus sine square x minus one over under root x square plus one minus one. अब क्या होगा यहाँ देखिए, जो कॉस स्क्वायर एक्स है, कॉस स्क्वायर एक्स ध्यान से देखना, यहाँ पर ये क्या हुआ कि one minus two sine square x क्या होता है, जो कॉस स्क्वायर एक्स का जो फॉर्मूला होता है, इसने ये सीधा लिख दिया है। कॉस स्क्वायर को हम ऐसे लिख सकते हैं, मैं आपको इसे सॉल्व करके बताता हूँ। कॉस स्क्वायर होता है one minus sine square x, one minus sine square x, cos square x जो होता है माइनस के साइन स्क्वायर एक्स माइनस का वन। अब देखना क्या होगा, यहाँ देखिए one minus sine square x और साइन स्क्वायर एक्स क्या हो जाएगा, माइनस का टू साइन स्क्वायर एक्स हो जाएगा ये, और माइनस वन आपका है ही, तो इस तरीके से आया ये, मतलब कॉस स्क्वायर को one minus sine square x में चेंज कर दिया। इसके बाद देखिए वन से वन आपका क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा यहाँ, तो आपका ये आया। अब क्या करोगे, पहले मैं बात आपको बता चुका हूँ, पहले अंडर रूट न्यूमरेटर में थे, अब की बार अंडर रूट डिनोमिनेटर में, अब बार रैशनलाइजेशन बाय द डिनोमिनेटर हो जाएगा, ऊपर नीचे सेम नंबर से आपका मल्टीप्लाई और डिवाइड होगा। यदि बीच में माइनस का साइन होता है तो ऊपर नीचे प्लस का आता है, और यदि यहाँ प्लस का साइन होता तो माइनस का आता है। तो अब क्या करेंगे हम, ऊपर की मल्टीप्लाई आप ऊपर करोगे और नीचे की मल्टीप्लाई आप नीचे करोगे। तो क्या हुआ, ऊपर की मल्टीप्लाई तो सेम है, नीचे देखिए a minus b into a plus b, a square minus b square, square से अंडर रूट कैंसिल हो जाएगा, माइनस वन आपका आ जाएगा। अब क्या करोगे, वन से वन भी कैंसिल हो जाएगा यहाँ पर, तो क्या आया, limit x tends to zero minus two sine square x over x square multiply by under root x square plus one plus one. आगे चलते हैं क्वेश्चन पर, देखिए क्या होगा। अब जो आपका कांस्टेंट होता है, मैं बार-बार कहता रहा हूँ आपसे, कांस्टेंट में कभी भी लिमिट नहीं लगाई जाती। तो माइनस टू आगे आ जाएगा, तो अंदर क्या आएगा, sine square x over x square, तो ऊपर भी स्क्वायर है नीचे भी स्क्वायर है, तो स्क्वायर को इकट्ठा कर दिया है इसने, यहाँ ये स्क्वायर इकट्ठा हो गया। अब क्या हुआ, इसमें लिमिट अलग लगा दिए पिछले वाले फंक्शन में, तो ये तो आपका वन हो जाएगा, तो माइनस टू इंटू वन का स्क्वायर क्या होगा, जो यहाँ स्क्वायर दिया हुआ तो ये स्क्वायर आएगा, मिस्टेक से इसने लिखा नहीं है वन का स्क्वायर। अब क्या होगा, जब एक्स की जगह आप जीरो रखोगे तो ये अंडर रूट वन, वन का अंडर रूट वन ही होता है, प्लस वन, तो ये आ जाएगा माइनस टू वन जा टू, और ये आपका क्या है वन और वन फिर टू हो जाएगा, तो ये आपका माइनस के फोर आ जाएगा। क्या आ जाएगा, minus four. Also f zero equal to k दिया हुआ है, तो के इक्वल टू माइनस फोर हो जाएगा, because the given function is continuous at x equal to zero. तो ये आपका क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है, find the value of k in each of the following functions so that the given function is continuous at the indicated points. तो यहाँ भी आपको के की वैल्यू निकालनी है। इंडिकेटेड पॉइंट्स क्या होता है, जो ये आपका है जैसे पाई बाई टू है, तो पाई बाई टू पर लिमिट लगानी है और यहाँ से के की वैल्यू आपको निकालनी है। तो इसमें आपकी लिमिट लगेगी, उसे इक्वल कर दिया जाएगा किसके, थ्री के। आगे देखते हैं, चलिए देखो कि कैसे होता है। इसमें भी सिक्स पार्ट्स दिए हुए हैं, सभी में के की वैल्यू निकालनी है। बड़ा सिंपल क्वेश्चंस हैं। क्या करोगे, लिमिट लगाओगे x tends to pi by two f x, तो ये आपका फंक्शन हो गया। अब आप क्या करोगे, यहाँ पर जब आप लिमिट लगाओगे तो यहाँ पर हम देखिए putting x equal to pi by two minus theta, तो एक्स की जगह pi by two minus theta put कर दिया है। ये वही मेथड आ गया जैसे हम put x equal to pi by two minus h put करते तो एच के अकॉर्डिंग लिमिट लगती। अब हमने क्या पुट किया, एक्स की जगह pi by two minus theta, तो यहाँ लिमिट आपकी जो लगेगी थीटा टेंड्स टू जीरो लगेगी। एक्स की जगह pi by two minus theta ऊपर भी आ जाएगा, एक्स की जगह pi by two minus theta नीचे भी आ जाएगा। इसके बाद में आप देखिए क्या होगा, ये आपका आ जाएगा, देखिए limit theta tends to zero k cos ninety minus theta sine theta होता है, टेंथ का फॉर्मूला है। जब आप इसे खोलोगे तो ये आपका आ जाएगा, देखो पाई माइनस टू से टू कैंसिल हो जाएगा, पाई आएगा और फिर माइनस टू के अंदर मल्टीप्लाई होगी, प्लस के टू थीटा आएगा, पाई से पाई भी कैंसिल हो जाएगा, तो ये टू थीटा इस तरीके से यहाँ आया। अब आप क्या करोगे, यहाँ ध्यान से देखिए, के बाई टू कॉन्स्टेंट है, लिमिट नहीं लगेगी, के बाई टू आगे आ चुका है, limit theta equal to zero sine theta upon ये थीटा, तो ये आपका क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। वन की मल्टीप्लाई के बाई टू से करोगे तो के बाई टू इक्वेशन फर्स्ट हो जाएगी।
Also f pi by two किसके इक्वल दिया हुआ है, थ्री के इक्वल दिया हुआ है, किसके इक्वल दिया हुआ, थ्री के। इसे इक्वेशन हम सेकंड मान लेंगे। From equation first and second k by two equal to three implies k equal to ये आ जाएगा टू थ्री जा सिक्स, और यही आपका आंसर होगा। क्या होगा ये स्टूडेंट्स आपका आंसर के इक्वल टू सिक्स। देखो ये आ चुका है। सेकंड पार्ट आपका है एफ एक्स दिया हुआ है। यहाँ पर आपको पता है कि बड़ा इंटरवल है, मैंने कल भी आपको बताया था वीडियो में, जब ग्रेटर देन इक्वल टू का साइन होता है तो ये बड़ा इंटरवल आता है, इसमें राइट हैंड लिमिट लगाई जाती है। जो आपका लेस देन का साइन होता है वो छोटा इंटरवल होता है, उसमें आपकी left hand, left hand limit L H L आपकी लगाई जाती है। वही कंडीशन यहाँ आएगी, लेफ्ट हैंड लिमिट नीचे वाले फंक्शन में लगाई जाएगी। उसके बाद में हम पुट करेंगे जीरो पर, जब आपको लिमिट लगा लगानी है, क्योंकि at x equal to zero ही तो दिया हुआ है इसमें, यहाँ भी जीरो है, यहाँ भी जीरो है, तो आप क्या करोगे, putting x equal to zero minus h, तो जीरो माइनस एच रखोगे, एच टेंस टू जीरो हो जाएगा, सिंप्लीफाई करोगे तो ये आपका आएगा। अब एच टेंस टू जीरो यहाँ रखना है, तो जब जीरो का स्क्वायर जीरो, जीरो की मल्टीप्लाई माइनस टू से जीरो, जीरो प्लस के आपका के ही आ जाएगा, इक्वेशन फर्स्ट आपकी बन जाएगी। राइट हैंड लिमिट बड़े इंटरवल में लगाई जाती है, तो ऊपर वाले इंटरवल में आपकी राइट हैंड लिमिट लगा दी जाएगी। फिर यहाँ आप जब लिमिट लगाओगे put x equal to zero plus h रख दिया जाएगा। इसके बाद में limit h tends to zero, two h square plus k, h की जगह जीरो रखोगे तो ये आपका के आ जाएगा, इक्वेशन सेकंड। अब आप क्या करोगे, आल्सो एफ जीरो, देखो यहाँ आपका इक्वल का साइन और लगा हुआ ऊपर, तो एफ जीरो कितना आ जाएगा, तो यहाँ एक्स की जगह हम जीरो रखेंगे, टू इंटू जीरो का स्क्वायर प्लस के, तो जब जीरो से मल्टीप्लाई होगा तो जीरो प्लस के के ही आपका आ जाएगा। इस तरीके से ये आपका के आया। क्या हुआ, लेफ्ट हैंड लिमिट के थी, left hand limit, right hand limit आपकी जो आई वो भी क्या थी, के थी। फिर यहाँ देखिए आप जो आपका एफ जीरो आया वो भी क्या आया, के आया। तो तीनों ही इक्वेशनों से k equal to k equal to k. Now f x will be continuous at x equal to zero if left hand limit equal to right hand limit equal to f zero, अर्थात k equal to k equal to k. At all real values of k the given function f x is continuous at x equal to zero. इससे आगे अब हम बढ़ते हैं तो अगला जो आपका जो पार्ट्स है उस क्वेश्चन का, ये थर्ड पार्ट, थर्ड पार्ट में आप क्या करोगे, here f x equal to दिया हुआ है k x plus one, three x minus five. यहाँ आपका बड़ा इंटरवल है, तो यहाँ पर जब बड़ा इंटरवल है तो राइट हैंड लिमिट आपकी लगेगी, राइट हैंड लिमिट।
नहीं, ये ऊपर तो जो है छोटा है, ये साफ दिखाई नहीं दे रहा है, लेस देन इक्वल टू है, तो ऊपर तो लेफ्ट हैंड लिमिट लगेगा और नीचे आपका राइट हैंड लिमिट लगेगा। तो लेस देन वाले में लेफ्ट हैंड लिमिट लगाया जाता है, राइट हैंड वाले फंक्शन में जो इंटरवल दिया हुआ होता है, जो बड़ा इंटरवल होता है ग्रेटर देन वाला, उसमें राइट हैंड लिमिट आपकी लगाई जाती है। तो देखिए इसमें लेफ्ट हैंड लिमिट लगाएंगे तो x tends to five minus आ जाएगा, putting x five minus h, तो लिमिट एच टेंड्स टू जीरो हो जाएगी। एक्स की जगह फाइव माइनस एच आएगा, एच को आप जीरो के इक्वल रखोगे तो फाइव के प्लस वन इक्वेशन फर्स्ट आपका हो जाएगा। फिर आप राइट हैंड लिमिट लगाओगे कौन से फंक्शन में, नीचे वाले फंक्शन में, तो ये limit x tends to five plus हो जाएगा, putting x equal to five plus h हो जाएगा, limit h tends to zero, तो ये आपका टेन हो जाएगा। Equation second. Also f five equal किसके साथ लगा हुआ है, इस फंक्शन के साथ, तो एफ फाइव कितना आ जाएगा, तो यहाँ आप फाइव रखोगे एक्स की जगह तो ये आपका आ जाएगा फाइव के प्लस वन आपका आ जाएगा। क्या आ जाएगा, फाइव के प्लस वन। इससे आगे देखिए तो ये फाइव के plus one, left hand limit equal to right hand limit equal to क्या आ जाएगा, ये फाइव एफ फाइव, तो फाइव के plus one equal to ten आया, तो फाइव के इक्वल टू आ जाएगा टेन माइनस वन, तो के इक्वल टू आ जाएगा नाइन बाई फाइव, और ये आपका क्या है, आपका आंसर रहेगा। तो स्टूडेंट्स यहाँ जो ध्यान रखने वाली बात है वो ये है, यदि किसी भी फंक्शन में पीछे इंटरवल दिया हुआ हो तो जो लेस देन वाला आपका जो इंटरवल होता है उसमें आप लेफ्ट हैंड लिमिट लगाते हो, जो ग्रेटर देन वाला होता है उसमें राइट हैंड लिमिट लगाते हो, और यदि इसके इक्वल दिया हुआ है, इसके सामने कोई फंक्शन है तो उसी से आप F zero, F one, F two वगैरह आप निकालोगे। इसके बाद में आप देखिए अगला क्वेश्चन फोर्थ पार्ट आपका दिया हुआ है, क्या है, f x equal to k x plus one if x less than equal to pi, cos x if x greater than pi. ऊपर वाले फंक्शन में तो आपका लेफ्ट हैंड लिमिट लगेगा, नीचे वाले में राइट हैंड लिमिट लगेगा। थर्ड इक्वेशन ऊपर वाले फंक्शन से बनेगी क्योंकि इक्वल ऊपर वाले फंक्शन में ही दिया हुआ है। तो आप, मैंने पहले भी बता चुका हूँ आपको कि आप लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट आगे पीछे लगा सकते हो। किसी भी क्वेश्चन में आप लेफ्ट हैंड लिमिट को भी पहले लगा सकते हो, आप राइट हैंड लिमिट को भी पहले लगा सकते हो, इससे कुछ भी डिफरेंस होने वाला क्वेश्चन में नहीं है। तो जिसका इंटरवल छोटा है उसमें हमने लगाई लेफ्ट हैंड लिमिट और ये पाई पर लिमिट लगनी है तो x tends to pi minus आपका हो जाएगा एफ एक्स। तो ये आया, अब आप पुटिंग करोगे X equal to pi minus h. जब पाई माइनस एच यहाँ पुट करेंगे तो यहाँ पर ये पुट किया जाएगा और यहाँ से इसे सिंप्लीफाई करने के बाद ये आपका आ जाएगा एच टेंस टू जीरो, तो एच तो जीरो हो जाएगा, के पाई प्लस वन आपका आ जाएगा। तो ये आपकी इक्वेशन फर्स्ट आपकी हो जाएगी। अब आप क्या करना है, लेफ्ट हैंड लिमिट हम लगा चुके हैं, अब हमको राइट हैंड लिमिट लगानी है। राइट हैंड लिमिट किस पर लगेगी, ये जो बड़ा इंटरवल आपका होता है ग्रेटर देन वाला, इसमें आपके राइट हैंड लिमिट लगेगी कॉस एक्स में। तो राइट हैंड लिमिट जब आप लगाओगे तो limit x tends to pi plus cos x हो जाएगा, सब्सटीट्यूट होगा, putting x equal to pi plus h हो जाएगा, तो एक्स की जगह पाई प्लस एच, तो लिमिट अकॉर्डिंग टू एच की लगेगी एच टेंस टू जीरो। तो यहाँ आप क्या करोगे, कॉस पाई प्लस एच, तो कॉस पाई प्लस एच क्या हो जाएगा, थर्ड क्वाड्रेंट में 180 में कुछ जोड़ा जा रहा है, थर्ड क्वाड्रेंट में कॉस नेगेटिव होता है तो माइनस कॉस एच आ जाएगा। तो यहाँ जब आप लिमिट लगाओगे तो कॉस जीरो वन होगा और आगे माइनस लगा हुआ है तो ये माइनस वन आ जाएगा, ये आपकी इक्वेशन सेकंड आपकी हो जाएगी। फिर आप क्या करोगे, एफ पाई, एफ पाई आप ऊपर से निकालोगे तो एफ पाई आप निकालोगे एफ पाई, तो एफ पाई का मतलब क्या हुआ, एक्स की जगह हम पाई रखेंगे तो ये आपका आ जाएगा के पाई प्लस वन आपका आ जाएगा यहाँ से देखिए। तो ये आपका हुआ लेफ्ट हैंड लिमिट में equation first, right hand limit में इक्वेशन सेकंड, और यहाँ आपका हुआ इक्वेशन थर्ड। तो from equation first second and third तीनों ही वैल्यूज को इक्वल कर दी, कर दिया जाएगा। जो थ्री वैल्यूज आप इक्वल करोगे तो आपका क्या आएगा, यहाँ आपका बन जाएगा left hand limit equal to right hand limit equal to f pi. तो एफ पाई आपका ये है, तो आपकी लेफ्ट हैंड लिमिट ये थी, right hand limit minus one थी, और फिर आपका एफ पाई भी आपका ये था के पाई। अब आप क्या करोगे, यहाँ से आप वैल्यू निकालोगे तो ये आ जाएगा k pi plus one equal to minus one. अब आपको क्या करना है, के पाई इक्वल टू ये माइनस टू हो जाएगा, तो ये आ जाएगा k equal to minus के टू अपॉन पाई, आपका ये आंसर आ जाएगा माइनस टू अपॉन पाई। इससे आगे देखिए स्टूडेंट्स क्या होगा, पार्ट फिफ्थ आपका जो दिया हुआ है, here f x equal to x minus one tan pi x by two if x not equal to one k if x equal to one, ये आपका दिया हुआ है। इसमें आप ऊपर वाले में ही, अब यहाँ कोई इंटरवल आपका लेस देन का और ग्रेटर देन का तो है ही नहीं। यदि आप लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट लगाना चाहते हो तो ऊपर वाले इंटरवल में ही आपकी लेफ्ट लगेगी और ऊपर वा-, ऊपर वाले इंटरवल में ही आपकी राइट हैंड लिमिट आपकी लगेगी। किस पर, At x equal to one पर आपकी लिमिट लगेगी, क्योंकि यहाँ वन ही तो दिया हुआ है। देखिए अब हम क्वेश्चन में आगे बढ़ते हैं, तो left hand limit at x equal to one, तो ऊपर वाले फंक्शन में लेफ्ट हैंड लिमिट यहाँ लगा दी गई है, तो वन माइनस हो जाएगा। तो यहाँ पर पुटिंग होगी, putting x equal to one minus h यहाँ सब्सटीट्यूट होगा, तो लिमिट यहाँ एच टेंस टू जीरो, यहाँ भी आपका एक्स की जगह क्या आ जाएगा, वन माइनस एच आ जाएगा, तो ये आपका बनेगा। इसके बाद में आप आगे सॉल्व करेंगे, वन से वन क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, limit h tends to zero minus h. अब यहाँ देखिए टेन पाई बाई टू की मल्टीप्लाई अंदर कर देंगे तो ये आपका आ जाएगा pi by two minus pi h by two. अब आप इसमें क्या करोगे, लिमिट लगाओगे, limit h tends to zero minus h, tan ninety minus theta क्या होता है, टेंथ का फॉर्मूला है, tan ninety minus theta cot theta आपका होता है। इसके बाद में हम इसे सॉल्व करेंगे, क्वेश्चन को आगे बढ़ाते हैं, तो ये आपका आ जाएगा क्या, limit h tends to zero minus h multiply one over tan pi h by two. अब पाई एच बाई टू आपका एंगल है, तो पाई एच बाई टू से ऊपर भी मल्टीप्लाई हो जाएगा, पाई एच बाई टू से नीचे भी मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो क्या करेंगे, तो ये आपका जो कांस्टेंट टर्म बनेगी, तो ये आपका pi h by two, two ऊपर चला जाएगा, पाई एच आपका नीचे आ जाएगा, माइनस आपका दिया हुआ ही है, तो ये है। अब आपको क्या करना है, ये आप ध्यान से देखिए, देखिए ऊपर भी आपका एच दिया हुआ है और यहाँ नीचे भी आपका एच दिया हुआ है, तो एच से एच क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। कौन से एच से, इस एच से, और आपका ये एच कैंसिल होगा नीचे वाला। इसके बाद में पाई अपॉन टू, तो टू अपॉन पाई हो जाएगा, ये हो गया जी आपका कैंसिल। अब क्या हुआ यहाँ, pi h by two over tan pi h by two, तो ये आपका बना, लिमिट आपकी लगेगी h tends to pi h, limit जो यहाँ लगेगी एच टेंस टू जीरो लगेगी आपकी लिमिट, क्या लगेगी, एच टेंस टू जीरो। अच्छा जी, इसके बाद में आप देखिए तो यहाँ जैसे sine x upon x equal to one होता है, इसी तरीके से एक्स ओवर टेन एक्स या टेन एक्स ओवर एक्स भी आपका क्या होता है, वन ही होता है। तो ये आपका वन हो जाएगा, minus two upon pi multiply one, तो माइनस टू अपॉन पाई आपका आ जाएगा। ऐसे ही सिमिलरली राइट हैंड लिमिट आपकी निकल आएगी, उसमें हम पुट क्या करेंगे, put x equal to pi, इसमें लिमिट जो लगानी थी हमें किसके अकॉर्डिंग लिमिट लगानी थी एक बार देख लीजिए। इसमें लिमिट लगानी थी हमें किसके अकॉर्डिंग, वन के अकॉर्डिंग आपको लिमिट लगानी थी। तो जब वन के अकॉर्डिंग आप लिमिट लगाओगे तो यहाँ राइट हैंड लिमिट में, राइट हैंड लिमिट में आपका put x equal to one plus h put हो जाएगा। जब वन प्लस एच पुट होगा तो आप क्या करोगे, तो ये आपका आ जाएगा माइनस टू बाई पाई, तो ये राइट हैंड लिमिट आपकी आ जाएगी। Also f one equal to k ये आपको दिया हुआ है, तीनों को ही आप इक्वल कर दोगे, लेफ्ट हैंड लिमिट को, राइट हैंड लिमिट को और एफ वन को, तो k equal to minus two by pi इसका आंसर आपका आ जाएगा। इससे अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, सिक्स्थ पार्ट आपका दिया हुआ है, तो ये एफ एक्स इक्वल टू ऊपर वाले फंक्शन को देखिए, इंटरवल छोटा कौन सा है, बड़ा कौन कौन सा है, तो ऊपर तो जो एक्स जो लाई करता है वो माइनस वन और जीरो के बीच में लाई करता है, नीचे जो एक्स लाई करता है वो जीरो और वन के बीच में लाई करता है। आपको पता है जो नेगेटिव वैल्यूज होती हैं वो छोटी होती हैं, तो यहाँ ऊपर तो आपका लगेगा लेफ्ट हैंड लिमिट और नीचे आपका लगेगा राइट हैंड लिमिट। अब इसमें कॉमन देखिए, कॉमन क्या है, देखिए यहाँ पर जो लिमिट आपको लगानी थी तो उसको हम ऊपर जा कर के देख लेते हैं सिक्स्थ पार्ट में। सिक्स्थ पार्ट आपका देखिए, हम इसको बढ़ाते हैं अपने ब्लैक बोर्ड पर, तो ये आपका आ जाएगा। सिक्स्थ पार्ट में देखिए at x equal to zero पर आपको लिमिट लगानी है, किस पर लगानी है, at x equal to zero पर। जब आप at x equal to zero पर लिमिट लगाओगे तो ये आपका छोटा इंटरवल है, छोटे इंटरवल पर जब आप लिमिट लगाओगे तो यहाँ पर आपकी लेफ्ट हैंड लिमिट लगेगी, और बड़े इंटरवल पर जब आप लिमिट लगाओगे एट एक्स इक्वल जीरो पर तो यहाँ आपकी राइट हैंड लिमिट लगेगी। स्टूडेंट्स चलिए आगे अपने क्वेश्चन को बढ़ाते हैं। आगे बढ़ाने पर at x equal to zero पर जब आप लिमिट लगाओगे तो ये आपका आ जाएगा। तो यहाँ देखिए ये आपका क्वेश्चन है, तो मैंने अभी आपको बताया ऊपर वाले में लेफ्ट हैंड लिमिट आपकी लगेगी x tends to zero f x. तो जब आप लेफ्ट हैंड लिमिट लगाओगे तो यहाँ जो limit x tends to zero minus limit आपकी लगनी है यहाँ पर। जब जीरो माइनस लगेगी तो यहाँ देखिए दोनों के ऊपर अंडर रूट दिया हुआ है, तो रैशनलाइजेशन पहले इसने यहाँ सीधी लिमिट लगा दी है। सीधी लिमिट लगाने के बाद में क्या किया है, रैशनलाइजेशन बाय द न्यूमरेटर किया है। रैशनलाइजेशन बाय द न्यूमरेटर करने के बाद ऊपर की मल्टीप्लाई ऊपर हो जाएगा और नीचे की मल्टीप्लाई नीचे हो जाएगी। तो जब ऊपर की मल्टीप्लाई आप करोगे तो ये आपका आ जाएगा a minus b into a plus b, denominator आपका सेम रहेगा, तो ए स्क्वायर करोगे स्क्वायर से अंडर रूट कैंसिल हो जाएगा तो ये आ जाएगा। और जब यहाँ माइनस बी स्क्वायर करोगे तो स्क्वायर, जब इसका आप स्क्वायर करोगे तो स्क्वायर से आपका अंडर रूट यहाँ कैंसिल हो जाएगा। तो ये आपका फंक्शन आपका बन चुका है। अब ब्रैकेट के आगे आपका माइनस दिया हुआ है, इसको सॉल्व कर लेंगे। One minus k h minus one minus का के एच। अब क्या करोगे, के एच से के एच, यहाँ देखिए वन से वन कैंसिल हो जाएगा, माइनस का के एच और माइनस का के एच क्या हो जाएगा, माइनस का टू के एच हो जाएगा, जो कि यहाँ आपका देखिए आपको दिखाई दे रहा है। तो ये माइनस का टू के एच हो गया, डिनोमिनेटर आपका सेम है। अब आप क्या करोगे, यहाँ पर माइनस से माइनस आपका कैंसिल हो जाएगा, कैंसिल होने के बाद में एच से एच भी आपका कैंसिल हो जाएगा, तो ऊपर क्या आया टू के और डिनोमिनेटर आपका ये है ही। अब आप लिमिट लगाओगे, जब आप लिमिट लगाओगे एच टेंड्स टू जीरो तो जहाँ कहीं भी आपको एच दिखाई देता है वहाँ हम जीरो रख देंगे, तो टू के ओवर यहाँ देखिए under root one minus K H, H की जगह जीरो रखोगे तो वन माइनस जीरो आएगा, प्लस अंडर रूट ये भी वन प्लस जीरो आपका आ जाएगा, under root one plus under root one, one का अंडर रूट वन होता है, यहाँ भी वन का अंडर रूट वन होता है, तो ये इक्वल टू टू आ जाएगा डिनोमिनेटर में। तो इस तरीके से टू आया, अब यहाँ टू से टू कैंसिल हो जाएगा तो ये आपका के आ गया। ये इसे इक्वेशन फर्स्ट आप मान सकते हो। इसके बाद में आप राइट हैंड लिमिट लगाओगे, जब आप राइट हैंड लिमिट लगाओगे तो राइट हैंड लिमिट में आपका क्या आएगा, जो आपका बड़ा इंटरवल होता है, बड़े इंटरवल वाला जो बड़ा इंटरवल है, जो बड़े इंटरवल वाला जो फंक्शन होता है उसमें आप राइट हैंड लिमिट लगाते हैं। तो क्या करेंगे, ये आपकी इक्वेशन फर्स्ट है, जब राइट हैंड लिमिट लगाओगे तो इस फंक्शन में लगेगी, यहाँ पुटिंग होगी x equal to zero plus h, तो जीरो प्लस एच आप पुट करोगे तो ये आपका हो जाएगा two into zero plus h plus one over zero plus h minus two, limit h tends to zero हो जाएगी, तो ये टू एच प्लस वन और नीचे डिनोमिनेटर में एच माइनस टू आपका आ जाएगा। तो क्या होगा ये, इसमें जब आप लिमिट लगाओगे एच टेंड्स टू जीरो तो ये जीरो हो जाएगा, ये भी आपका जीरो हो जाएगा, तो ये माइनस वन बाई टू आएगा, ये इक्वेशन आपकी सेकंड हो जाएगी। अब एफ जीरो, एफ जीरो की वैल्यू हम गिवन फंक्शन से निकालेंगे जहाँ इक्वल दिया हुआ है, तो ये आपका माइनस वन बाई टू हो जाएगा। तो ये आया आपका के, ये आपका माइनस वन बाई टू, ये भी आपका माइनस वन बाई टू। तो आप क्या लिखोगे, from now f x will be continuous at x equal to zero, तो यहाँ के की वैल्यू आपकी माइनस वन बाई टू आपका आंसर आपका आ जाएगा। तो k equal to minus one by two, तो ये आपका आंसर है। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number twenty seven. Question number twenty seven में क्या दिया हुआ है, so that the function f x equal to x over modulus of x plus two x square comma x not equal to zero k x equal to zero. तो जो आपका मॉडुलस फंक्शन होता है, पहले भी मैं आपको बता चुका हूँ, एक बार तो उसे नेगेटिव ले लिया जाता है, एक बार पॉजिटिव ले लिया जाता है। नेगेटिव में लेस देन का इंटरवल बनता है, पॉजिटिव में ग्रेटर देन वाला इंटरवल बनता है। और यदि आप पर इंटरवल बनाने नहीं आते हैं तो आप इसी में लेफ्ट हैंड लिमिट रख देना और इसी फंक्शन में आप राइट हैंड लिमिट रख देना। तो ये आपका देखिए क्या होगा, लेफ्ट हैंड लिमिट इसने इसी फंक्शन में रख दिया है, at x equal to zero पर आपका लिमिट रखा है, क्योंकि यहाँ एट एक्स इक्वल जीरो ही दिया हुआ है, डिसकंटिन्यूस दिखाना है इसमें ये। तो क्या करेंगे, देखिए left hand limit x tends to zero minus, तो ये फंक्शन आपका है, तो एक्स की जगह जीरो माइनस एच सब्सटीट्यूट होगा, तो जीरो माइनस एच जहाँ कहीं भी एक्स है वहाँ जीरो माइनस एच आपका आ जाएगा। कैलकुलेशन करने के बाद ये आपका ऊपर माइनस एच आएगा, नीचे मॉडुलस ऑफ माइनस एच, तो मैग्नीट्यूड हमेशा नेगेटिव नंबर्स का पॉजिटिव होता है, पॉजिटिव नंबर्स का मैग्नीट्यूड भी पॉजिटिव ही होता है। फिर यहाँ देखिए ये आ जाएगा आपका प्लस टू एच स्क्वायर, तो जब सॉल्व आप करोगे इसे माइनस एच, डिनोमिनेटर से एच कॉमन ले लिया जाएगा, तो जब कॉमन लोगे तो वन प्लस टू एच आएगा, इस एच से ये एच आपका एक बार कैंसिल हो जाएगा, तो ऊपर minus one over one plus two h, जब आप लिमिट रखोगे तो एच की जगह आप जीरो रखोगे तो ये जीरो हो जाएगा, तो ये आपका minus one over one minus one आपका आ जाएगा। तो ये आपकी left hand limit equation first हो जाएगी। इससे आगे जब हम क्वेश्चन को बढ़ाते हैं, इसी फंक्शन में आप क्या लगाओगे, राइट हैंड लिमिट लगाओगे। राइट हैंड लिमिट लगाने के बाद x tends to zero plus आएगा, यहाँ पुट होगा, put x equal to zero plus h, जब जीरो प्लस एच आप पुट करोगे तो जहाँ कहीं भी आपको एक्स दिखाई देता है वहाँ जीरो प्लस एच आपको पुट करना है। Limit h tends to zero आ ही जाएगी क्योंकि फंक्शन के अकॉर्डिंग लिमिट लगाई जाती है। इसके बाद में इसे हम सॉल्व करेंगे तो ये आएगा, डिनोमिनेटर में से एच कॉमन लिया जाएगा, एच से एच कैंसिल हो जाएगा वन बार, तो ये आपका फंक्शन आया। यहाँ आप limit h tends to zero रखोगे तो जब एच की जगह जीरो रखोगे तो टू जीरो में चला जाएगा, वन अपॉन वन वन आ जाएगा, ये आपकी इक्वेशन सेकंड आ जाएगी। तो लेफ्ट हैंड लिमिट आपकी क्या आई थी, लेफ्ट हैंड लिमिट आपकी आई थी कितनी, यहाँ ध्यान से देखिए, लेफ्ट हैंड लिमिट में आपकी वैल्यू आई थी माइनस वन, परंतु यहाँ राइट हैंड लिमिट आपकी कितनी आई, वन आई, तो left hand limit not equal to right hand limit, implies limit x tends to zero f x does not exist, तो hence f x is discontinuous at x equal zero regardless of the choice of k. तो ये यहाँ डिसकंटिन्यूस आपका हो चुका है, ये इसने पूछा था। इससे अगला देखते हैं क्वेश्चन आपका ये 28, क्वेश्चन नंबर 28 बिल्कुल सेम, बहुत ही ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन है। तो यहाँ आपका बड़ा इंटरवल दिया हुआ है ग्रेटर देन में, राइट हैंड लिमिट लगेगी, यहाँ पर आपका लेस देन में इंटरवल है, लेफ्ट हैंड लिमिट लगेगी, और यहाँ पर ये आपका इक्वल दिया हुआ है। तो देखिए राइट हैंड लिमिट मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, ये आपकी मर्जी की बात है कि आप लेफ्ट हैंड लिमिट पहले लगाते हो या राइट हैंड लिमिट पहले लगाते हो। तो इसने यहाँ राइट हैंड लिमिट लगाया, बड़ा इंटरवल आपका ये है, तो इस ऊपर वाले फंक्शन में आपकी राइट हैंड लिमिट लगाई किस पर, at x equal to one पर। तो a limit x tends to one minus या one plus, right hand limit के लिए स्टूडेंट्स आपका वन प्लस आएगा, तो ये यहाँ दिखाई नहीं दे रहा है, हालांकि ये आपका x tends to one plus है, ये आपको ध्यान रखना है यहाँ पर।
उसके बाद में ये भी वन प्लस है, तो यहाँ क्या करेंगे हम, ये three a x plus b, फिर आप सब्सटीट्यूट करोगे, पुटिंग करोगे यहाँ x equal to one plus h, तो जहाँ कहीं भी आपको x दिखाई देता है वहाँ आप वन प्लस एच पुट करोगे, इसे सॉल्व किया जाएगा। सॉल्व करने के बाद आपका ये इक्वेशन मैं आपको बता देता हूँ क्लियरली, ये आपकी इक्वेशन यहाँ फर्स्ट बन जाएगी। उसके बाद आप लेफ्ट हैंड लिमिट लगाओगे, लेफ्ट हैंड लिमिट में आपका ये लेस देन वाला फंक्शन आएगा, लेस देन वाला जो इंटरवल है इसके सामने वाला जो फंक्शन है ये आपका लेफ्ट हैंड लिमिट में लिया जाएगा। तो लेफ्ट हैंड लिमिट में x tends to one minus, फिर वही प्रोसेस आपका रहेगा, putting x equal to one minus h होगा। जहाँ कहीं भी आपको एक्स दिखाई देता है वहाँ पर हम वन माइनस एच पुट कर देंगे। पुट करने के बाद इसको कैलकुलेट किया जाएगा तो आपका ये आ जाएगा, ये आपकी इक्वेशन आपकी सेकंड हो जाएगी। एफ वन, एफ वन आपका इलेवन दिया हुआ है, ये आपकी इक्वेशन थर्ड हो जाएगी। अब आप क्या करोगे, since the function f x is given to be continuous, ये फंक्शन था ये कंटिन्यूस दिया हुआ था, तो थ्री इक्वेशंस को यहाँ लेफ्ट हैंड लिमिट वाली को भी, राइट हैंड लिमिट वाली को भी और एफ वन को भी इक्वल कर दिया जाएगा। तो क्या करोगे, थ्री ए प्लस बी यहाँ आएगा, आपको लिखना तो खैर ऐसे पड़ेगा ये एक बार, three a plus b equal to eleven equal to five a minus के टू बी। तो क्या होगा, three a plus b equal to eleven, ये इलेवन के इक्वल है और ये भी आपका इलेवन के इक्वल है, तो five a minus two b भी इलेवन के इक्वल हो जाएगा। आप क्या करोगे, इसने ऊपर तो इक्वेशन मानी नहीं है, इसने सीधा यहाँ मान लिया, ये फर्स्ट मान लिया, ये सेकंड मान लिया। जैसे टेंथ में हम इसे सॉल्व करते थे तो यहाँ से आप ए और बी की वैल्यू निकाल देना, तो ए की वैल्यू आपकी थ्री आ जाएगी, बी की वैल्यू आपकी टू आ जाएगी। इसके बाद देखिए आपका अगला जो क्वेश्चन है ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन, तो ये आपका क्या है, discuss the continuity of the function. तो क्या होगा, इसमें दो मॉडल्स फंक्शन दिए हुए हैं और इसमें कंटिन्यूटी दिखानी है at x equal to one पर and x equal to two पर। तो इस क्वेश्चन में आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है, ये क्वेश्चन होगा कैसे। यहाँ पर यदि दो फंक्शनों पर मॉडुलस दिया हुआ है तो एक बार हम दोनों फंक्शनों को नेगेटिव लेंगे, दोनों ही फंक्शनों को, और यहाँ जो आपकी लिमिट दी हुई है वन और टू पर, जब दोनों फंक्शनों को नेगेटिव लिया जाएगा तो यहाँ आपका जो इंटरवल बनेगा एक्स लेस देन वन बनेगा। उसके बाद में हम फिर फर्स्ट में हमने दोनों फंक्शन नेगेटिव लिए, फिर जब हम सेकंड टाइम इसे लिखेंगे तो आपका फर्स्ट फंक्शन पॉजिटिव हो जाएगा और सेकंड आपका नेगेटिव रहेगा। तो इसमें क्या होगा, इसमें वैल्यू आपकी देखिए वन और टू के बीच में लाई करेगी एक्स की value, one less than equal to x less than two. तो एक बार दोनों को नेगेटिव फंक्शन लिया जाएगा, एक बार फिर फर्स्ट को पॉजिटिव, सेकंड को नेगेटिव रखा जाएगा और थर्ड उसमें कंडीशन में आप दोनों को पॉजिटिव लोगे तो यहाँ आपकी जो लिमिट लगेगी x greater than equal to two लगेगी। तो इस क्वेश्चन को आपको नोट कर लेना है और याद भी आपको रखना है कि भाई यदि दो फंक्शनों पर मॉडुलस दिया हुआ है, एक बार दोनों को नेगेटिव लेना है, एक बार अगले को पॉजिटिव पिछले को नेगेटिव लेना है, फिर तीसरे जो तीसरे जो हमारी आपका फंक्शन बनेगा दोनों को पॉजिटिव लेना है, तो आपका इंटरवल कैसे बनेगा, जब दोनों नेगेटिव हैं तो जो आपकी लोअर लिमिट होती है उसको लेस देन में लिया जाएगा, फिर आपकी दोनों लिमिटों के बीच में वैल्यू आएगी, फिर आपका जो पॉजिटिव फंक्शन बनता है जो आपकी अपर लिमिट है उसे x greater than equal to two, सभी फंक्शन ऐसे ही होंगे ये। इसके बाद में इसे कैलकुलेट किया जाएगा तो आपका ये आ जाएगा, इसे कैलकुलेट किया जाएगा एक्स से एक्स कैंसिल हो जाएगा, minus one plus two one हो जाएगा। इसे कैलकुलेट किया जाएगा टू एक्स माइनस थ्री हो आपका हो जाएगा ये। तो ये अब आपको क्या करना है, ये आपका यहाँ देखिए लिमिट लगेगी, लेफ्ट हैंड लिमिट लगेगी, लेफ्ट हैंड लिमिट, और वो भी वन के लिए लगेगी। यहाँ आपकी राइट हैंड लिमिट लगेगी, किसके लिए, वन के लिए ही लगेगी। फिर आप टू पर लिमिट लगाओगे, लेफ्ट हैंड लिमिट आपकी इस फंक्शन में लगेगी और राइट हैंड लिमिट आपकी इस फंक्शन में लगेगी। तो इसमें दो लिमिट एक साथ लगेंगी तब वैल्यू निकलेगी। तो क्या होगा, at x equal to one left hand limit, तो लेफ्ट हैंड लिमिट इसमें लगेगी, किसमें, लेस देन वाले फंक्शन में लगेगी। तो ये लेफ्ट हैंड लिमिट वन आया, फिर राइट हैंड लिमिट आपकी वन में लगेगी। कांस्टेंट में लिमिट लगाई नहीं जाती, मैं आपको बार बार बता करके चल रहा हूँ। कांस्टेंट आपका नो चेंज होता है, उसे बदला नहीं जाता, तो ये आपका वन आ ही जाएगा। तो left hand limit equal to right hand limit equal to f one आ गया। तो यहाँ से limit x tends to one f x equal f one equal to one आ चुका है। Hence f x is continuous at x equal to one, तो वन पर ये कंटिन्यूस हो चुका है। सिमिलरली इसी तरीके से फिर आगे देखिए, अब की बार हम टू पर लिमिट लगाएंगे। आपको ध्यान रखना है टू के लिए, टू के लिए at x equal to two, तो टू के लिए आप यहाँ लेफ्ट हैंड लिमिट लगाओगे और आप यहाँ टू के लिए राइट हैंड लिमिट लगाओगे। ऊपर वाले फंक्शन से हमें कुछ भी लेना देना नहीं है, ठीक है। तो लेफ्ट हैंड लिमिट में तो वन ही आ जाएगा, जब राइट हैंड लिमिट आप यहाँ लगाओगे तब देखते हैं क्या आता है। आगे चलिए क्वेश्चन पर, टू के लिए, जब टू के लिए आप देखोगे तो क्या होगा, लेफ्ट हैंड लिमिट तो वन ही आ जाएगी, मैं कह ही रहा था आपसे। Right hand limit, limit x tends to two plus f x, f x की वैल्यू ये है, putting x equal to plus h रखा जाएगा, तो यहाँ पर टू प्लस एच रख देंगे, कैलकुलेशन करेंगे, जब यह एच टेंस टू जीरो रखा जाएगा तो फोर, फोर माइनस थ्री ये फिर वन आ जाएगा। तो ये भी वन आपका, ये भी वन आपका, और जब आप एफ टू की वैल्यू निकालोगे तो वो भी आपका वन ही आ जाएगा। Hence f x is continuous at x equal to two. तो ये जो क्वेश्चन था ये वन पर भी कंटिन्यूस है और ये टू पर भी कंटिन्यूस है, तो दोनों ही दोनों ही लिमिट्स पर ये आपका कंटिन्यूस हो जाएगा एक ही साथ में। तो इससे अगला जो है उसे देखिए, एग्जाम्पल जो थर्टी आपका दिया हुआ है, एग्जाम्पल थर्टी में क्या है, डिस्कस द कंटिन्यूटी, इसमें आपको कंटिन्यूटी निकालनी है। F x equal to modulus of x plus modulus of x minus one at x equal to zero and x equal to one. बिल्कुल सेम क्वेश्चन है, बिल्कुल सेम, कोई कुछ भी चेंजिंग नहीं है। एक बार दोनों को नेगेटिव लेंगे, एक बार दोनों को क्या लिया जाएगा, नेगेटिव, तो जो लोअर लिमिट है उसे लेस देन लिया जाएगा। एक बार अगले को पॉजिटिव लिया जाएगा, पिछले को नेगेटिव लिया जाएगा। दोनों के बीच में लाई करेगी एक्स की वैल्यू लोअर लिमिट और अपर लिमिट के, zero less than equal to x less than one हो जाएगा। एक बार फिर दोनों ही फंक्शनों को क्या लिया जाएगा, पॉजिटिव, तो जो अपर लिमिट है उसके ग्रेटर देन इक्वल टू लिया जाएगा। इन सभी फंक्शनों को कैलकुलेट करेंगे, इसे भी, इसे भी और इसे भी, तो आपका ये आपका बन जाएगा, ये फंक्शन आपका बनेगा ये। अब आप क्या करोगे, जीरो पर लेफ्ट हैंड लिमिट ऊपर वाले फंक्शन में, राइट हैंड लिमिट इसमें, फिर आप at x equal to one के लिए लेफ्ट हैंड लिमिट इसमें और राइट हैंड लिमिट इसमें, सेम, कुछ भी चेंजिंग नहीं है, सेम पहला क्वेश्चन है। तो left hand limit at x equal to zero ऊपर वाले फंक्शन में लेफ्ट हैंड लिमिट जब आपने लगाई तो आपका क्या आ गया, वन आ गया, इक्वेशन बन जाएगी यहाँ से। फिर आप राइट हैंड लिमिट लगाओगे, limit x tends to zero plus आ जाएगा, तो ये आपका वन आ जाएगा। फिर एफ जीरो आपका वन आ जाएगा, तो left hand limit equal to right hand limit equal to f zero, तो ये आपका कितना आया, ये जीरो पर कंटिन्यूस हो जाएगा। ये सभी वन के इक्वल आए हैं, किसके इक्वल आए हैं ये, वन के। अब इससे आगे देखिए, अब इससे आगे जब हम चलेंगे अब वन के लिए देखेंगे, क्योंकि इसमें दो लिमिट दी हुई थी ना। अब बीच वाले फंक्शन के लिए तो यहाँ लेफ्ट हैंड लिमिट माना जाएगा और थर्ड फंक्शन के लिए यहाँ वन के लिए राइट हैंड लिमिट माना जाएगा। जब लिमिट्स आप यहाँ रख दोगे तो left hand limit equal to right hand limit equal to f one आपका आ जाएगा। तो limit x tends to one f x equal to f one equal to one, तो ये वन पर भी क्या हो जाएगा, आपका कंटिन्यूस हो जाएगा। वन पर कंटिन्यूस होने के बाद में अब आपको देखिए अगली एक्सरसाइज के लिए ये कुछ आपके इम्पोर्टेंट थ्योरम्स हैं ऑन कंटिन्यूस फंक्शंस की, तो इनको आपको याद करना है। जो आपकी फर्स्ट एक्सरसाइज थी, जो प्लस टू की एक्सरसाइज थी, कौन सी, सिक्स पॉइंट वन, वो आपकी फिनिश हो चुकी है। ये जो आपकी थ्योरम्स जो इसमें मैंने डाल दी गई हैं इस वीडियो में, ये आपको रिमेंबर करने के पर्पज़ से मैंने इनको डाल दिया है, तो आप इनको याद कर लेना। नेक्स्ट वीडियो में हम सिक्स पॉइंट टू एक्सरसाइज को कराएंगे। तो इसमें क्या दिया हुआ है मैं आपको थोड़ा बता देता हूँ। If f and g are two continuous functions, यदि दो फंक्शन आपके कंटिन्यूस हैं एफ भी और जी भी, their common domain D. Then आपको मैं पहले भी बता चुका हूँ, जब दो फंक्शन अलग अलग आपके कंटिन्यूस होते हैं उनका सम भी कंटिन्यूस होता है, डिफरेंस भी कंटिन्यूस होता है, रियल नंबर से मल्टीप्लाई करें उस फंक्शन की तब भी कंटिन्यूस होता है, मल्टीप्लाई भी कंटिन्यूस होती है, डिवीजन भी कंटिन्यूस होती है। Every constant function is continuous होता है। कांस्टेंट फंक्शन जिसके साथ वेरिएबल नहीं होता, जैसे अल्फा बीटा वन टू थ्री, ये आपके सभी कांस्टेंट फंक्शन है। इसके बाद में आइडेंटिटी फंक्शन क्या होता है, कंटिन्यूस होता है। स्टूडेंट्स आइडेंटिटी फंक्शन आपका जो होता है वो केवल एक्स होता है। क्या होता है, केवल एक्स। केवल एक्स को ही आइडेंटिटी फंक्शन हम कहते हैं। यहाँ पर क्या होगा, every polynomial function is continuous. सभी जानते होंगे पोलिनोमियल्स को, तो क्यों नाइन्थ में भी है टेंथ में भी है, सभी पोलिनोमियल फंक्शंस आपके कंटिन्यूस होते हैं। उसके बाद में आप देखिए every rational function is continuous in its domain. जो रैशनल फंक्शन आपका होता है वो भी कंटिन्यूस होता है। रैशनल फंक्शन आपका पी अपॉन क्यू की फॉर्म में होता है तो कंटिन्यूस होता है। उसके बाद में मॉडुलस फंक्शन भी आपका कंटिन्यूस होता है। इसके बाद में आपका एक्सपोनेंशियल फंक्शन जो ई की पावर में जो फंक्शन दिए हो दिए हुए होते हैं वो भी आपके कंटिन्यूस होते हैं। उसके बाद composition of two continuous function is a continuous function. यदि दो फंक्शन अलग अलग कंटिन्यूस हैं और उनका जो कंपोजिशन है वो क्या है, वो भी आपका क्या हो जाएगा, कंटिन्यूस फंक्शन हो जाएगा। जब दो फंक्शन एफ एंड जी अलग अलग कंटिन्यूस दिए हुए हैं तो जब हम उनका कंपोजिशन निकालेंगे तो वो भी आ, उसका क्या हो जाएगा, कंटिन्यूस हो जाएगा। तो स्टूडेंट्स ये सारी बात आपको याद रखनी है कि जो भी अभी मैंने आपको ये आइडेंटिटी फॉर्म्स वगैरह बताई हैं तो सभी फंक्शन आपके यहाँ कंटिन्यूस होते हैं। नेक्स्ट वीडियो में पार्ट थर्ड में हम आपकी एक्सरसाइज 6.2 लेकर के आएंगे। अगर ये वीडियो आपके अच्छे तरीके से समझ में आ गया हो तो आप इस वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि जब आप चैनल को सब्सक्राइब कर लोगे और बेल आइकॉन को प्रेस कर दोगे तो जब भी हम अपने वीडियोज़ को पब्लिश करेंगे तो वो आपको पता चल जाएगा कि मैथमेटिक्स का जो वीडियो है वो कब डाउनलोड हो रहा है। तो ये वीडियो आपका कैसा लगा, अच्छे से इसकी तैयारी आपको करनी है। Thank you.